अरे अरे चेक कीजिए, आपके अकाउंट में 4 लाख रुपए आया कि नहीं आया। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं इस तरह की बहकी बहकी बातें क्यों कर रही हूं। मैं बातें इसीलिए कर रही हूं क्योंकि बीते दिन यानी कल के दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि सभी के अकाउंट में 4 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए गए हैं। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लाभार्थियों को पहली किस्त की राशि लाभार्थियों के खाते में भेज दी है। उद्यमी योजना के तहत लाभार्थियों के खाते में पहली किस्त के रूप में 4-4 लाख रुपए भेजे गए हैं। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत चयनित लाभार्थियों को bihar सरकार की ओर से 10 लाख रुपए की मदद की जाती है। पहली किस्त और दूसरी किस्त में 4-4 लाख और तीसरी किस्त में 2 लाख रुपए मिलते हैं। गुरुवार को नीतीश कुमार ने पहली किस्त लाभार्थियों के खाते में भेज दिया है। bihar उद्योग विभाग ने गुरुवार को Patna स्थित बापू सभागार में एक उन्मुखी कार्यक्रम का आयोजन किया। इस मौके पर नीतीश कुमार भी मौजूद थे। कार्यक्रम की शुरुआत सीएम नीतीश ने की। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत जिन लाभुकों का ट्रेनिंग पूरा हो चुका है उन्हें पहली किस्त दी गई है। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत चयनित लाभार्थियों को bihar सरकार की ओर से 10 लाख रुपए की मदद की जाती है। पहली किस्त में 4 लाख, दूसरी किस्त में 4 लाख, तीसरी किस्त में 2 लाख रुपए दिए जाते हैं। उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंडरकी ने बताया है कि जिन लाभुकों को फेज 1 की ट्रेनिंग पूरा हो चुका है, जिन्हें चालू खाता पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है, उन्हें पहली किस्त दे दी गई है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना 2023-24 के सभी घटकों को लक्ष्य पूरा नहीं हो पाया है। लक्ष्य के अनुसार शेष लाभार्थियों को चयन 4 दिसंबर को कंप्यूटर लॉटरी से दिया जाएगा। इस चयन के पूर्व किए गए आवेदन के आधार पर ही होगा। वहीं 2022 और 23 की तीसरी किस्त के लिए आवेदन शुरू कर दिए हैं। जिन लाभुकों को इस 31 अक्टूबर तक मिल चुकी है, वे 30 नवंबर तक तीसरी किस्त के लिए आवेदन करना होगा। दूसरी किस्त के लिए भी आवेदन की अंतिम तारीख 30 नवंबर ही है। इसके बाद पोर्टल बंद हो जाएगा। बीते दिन कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उद्यमी योजना को लेकर एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इसमें जितने भी लाभार्थी हैं उन्हें पहली किस्त दे चुकी है। जहां एक तरफ पहली किस्त में 4 लाख रुपए दिए जाएंगे, दूसरी किस्त में 4 लाख रुपए दिए जाएंगे और तीसरी किस्त में 2 लाख रुपए जाए, दिए जाएंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.